नवस्कार आप देख रहे हैं विकी नियूज और में दिश्टोर उपाध्य है कॉंग्रेस के पूरवद्यक्ष राहूल गांदी अपनी राधनी चमकाने के चक्कर में कोई ना कोई ऐसी हरकत जरूर कर देते हैं जिसके बाद उनकी जमकर चीशा लेदर होती है एक बफिर से राहूल गांदी ने ऐसा ट्वीट किया जिसके बाद वो बीजेपी के मुख्यमंत्रियों के निशाने पर आए गए हैं राहुल गांदी पर निशाना गुजरात के मुख्यमंत्री विजयरूपाणी और उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आलतनात ने साधा है CM विजयरूपाणी ने राहूल गांदी पर गुजरास सरकार की पहल को खुद का आईडिया बताने का आरोप लगाने के साथ राहूल गांदी को नकल्ची बता है तुमें CM योगी ने राहूल गांदी को बचकानी अरकतों से बाज आने की नसीफ दे डाली राहूल गांदी रेशनवार को ट्वीट करते हो लिखा कि ये अच्छा विचार है मैंने कुछ समय पहले इसका सुजाव दिया था इसे लागू करने के लिए मानसिक्ता को पूरी तरह से बदलना ज़रूरी है फिर क्या था राहूल गांदी के जूट को पगड़कर गुजरात के मुक्यमंत्री विजह रूपाणी ने सबूत के साथ बे नकाब कर दिया राहूल गांदी के ट्वीट का जवाव देते हुए विजह रूपाणी ने कहा कि गुजरात सरकार की पहल को कौपी करना और उसे अपना आईडिया बता कर बेचना आपको शोबा नहीं देता सीम रूपाणी ने आगे कहा कि मैं उम्मीद नहीं करता कि आपको सब कुछ पता होगा लेकिन आपके स्क्रिप्ट लेखों को चीजों को बहतर तरीके से जनना चाहिए राहूल गांदी पर निशाना साथते होए विजयर उपाणी ने आगे लिखा कि वन डिफीट वन रिएन्वेंशन पॉलिसी के बारे में आप क्या कहते हैं विजयर उपाणी ने गुजरात की पूरु सीम आनंदी वन पठेल के स्क्रिंशॉट को भी साजा किया जिसमें आनंदी वन पठेल ने 2016 में ही बत और सीम बन वलेज वन प्रोडेक्ट योजना का एलांग किया था विजर उपाणी के अलावा सीम योगी ने भी राहूल गांदी को आयना दिखाया सीम योगी ने ट्वीट करते हों लिखा कि शायद उनकी यादाश्ट तमजोर हो गई है थोड़ा जोर डालेंगे तो याद आ जाए बीजेपी ने 2017 विदानसवा चुनाओ के घोशना पत्र में हर जो लेके इस्थानी उत्पाद को बढ़ावा देनी की बात कही गई थी आज ये योजना चोटे उत्द्योगों और इस्थानी कामगारों के लिए वरदान साबित हो रही है सियम योगी ने अगले ट्वीट में लिखा कि क्या वे अपनी बचकानी एरकतों से कभी बाज आएंगे हमारी सरकार ने वन डिस्ट्रिक्ट का वन प्रोडेक्ट का मंत्र दिया और इसे जमिनी स्तर पर मूर्त रूप देने का बीड़ा उठाया यह योजना आज कोवीड अबदा में इस्थानी स्तर पर ही रोजगार देने में रामबार सिद्ध हो रही है जो कहा सो किया यानि कि खुद को सबसे बड़ा रणनीतिकार समझने वाले राहूल गांदी शेर लेने के चक्कर में बुरी तर है खिर गए खेरे पहली बार नहीं है इससे पहले भी कई बार राहूल गांदी ऐसी अरकातें करके बेनकाब हो चुके हैं इसके बावजूद भी वो सुधरनी के लिए त्यार नहीं है देश्वर दुनिया की तमाम फुर्ग पानी के लिए देख तरी वीकी निउस नवस्कार